तो ये वाला वीडियो होने वाला है गाइस mobox emulator के ऊपर, जो कि अभी अभी लेटेस्ट आया है और ये रन करता है विंडोज़ प्लेटफॉर्म का जो गेम्स है उसको हमारे एंड्रॉयड में X sixty four X eighty four को। ओके तो इसका जो इंस्टॉलेशन प्रोसीजर है मैं तुम लोग को समझाने वाला हूँ इस वाले वीडियो में कि कैसे इंस्टॉल करते हैं। और हाँ, यहाँ पे अगर तुम लोग का माली डिवाइस है तो उसके लिए भी यहाँ पे मेजर अपडेट है जो कि हम लोग सेटअप में करके उसको अप्लाई कर सकते हैं। ओके गाइज, और अगर तुम लोग को गेम प्ले ट्यूटोरियल देखना है या तो गेम प्ले इसका टेस्टिंग देखना है तो आगे कर लेना, आगे वीडियो बढ़ा लेना। यहाँ पे मैं तुम लोग को पहले प्रोसीजर बता देता हूँ कि इसको इंस्टॉल करेंगे तो करेंगे कैसे। ओके गाइज, I hope जो वीडियो प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। तो, तो तीन एप्लीकेशन यहाँ पे तुम लोग को मिलेगा, Termux, Termux X eleven, input bridge. तो तीनों को डाउनलोड कर लेना। इनपुट ब्रिज ये वो चीज़ है, इससे तुम लोग ऑन स्क्रीन में बटन्स बिठा सकते हो। ओके, तो वो सब बाद का बात है, पहले मैं तुम लोग को विंडो इंस्टॉल करवा देता हूँ Termux बॉक्स में। ओके, कैसे हम लोग ये इंस्टॉल करेंगे, तो mobox को दोनों एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया हमने। और इसके बाद हम लोग को एक कोड कॉपी कर लेना है जो कि mobox emulator का कोड है, जहाँ से हम लोग डाउनलोड करने वाले हैं on our Termux emulator. Okay, तो ये हम लोग इसको ऐसे हमने कॉपी कर लिया, यहाँ से लेकर आगे तक सेलेक्ट करके इसको कॉपी कर लेंगे। और ये जो mobox इन्होंने लॉन्च किया है प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट के अनुसार से जितने भी ड्राइवर्स हमें इसमें प्री इंस्टॉल मिलेंगे, मतलब तुम बस इसको इंस्टॉल करो और उसके बाद अपना जो गेम है डाउनलोड फोल्डर में डालो, विंडोज़ पीसी का गेम, और उसे वहीं से रन कर सकते हो। ओके गाइज, तो यहाँ पे इसको पेस्ट करने के बाद तुम लोग को हिट एंटर कर देना है और आफ्टर that ये पूछेगा, टाइप करना है तुम लोग को mobox, M O B O X, mobox type करने के बाद तुम लोग को एंटर कर देना। अब इसके बाद गाइज ये जो प्रोसीजर है हम लोग का स्टार्ट होने के बाद यहाँ पे डन हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग कुछ सेटिंग्स के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं गाइज। ओके, तो यहाँ पे एक्स इलेवन जब तक के लिए खोल देना। एक्स इलेवन खोलने के बाद यहाँ पे हम लोग को रिजोल्यूशन जो है यहाँ से चेंज कर सकते हैं, वहाँ से हम रिजोल्यूशन चेंज नहीं कर पाएंगे। ओके, तो इनपुट में आने के बाद प्रेफरेंस इनपुट यहाँ पे आने के बाद हम लोग रिजोल्यूशन यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ओके, तो हम लोग ने रिजोल्यूशन चेंज कर लिया है और फोर्स ये कर लेना। ओके, फुल स्क्रीन मोड को अनेबल करके फोर्स लैंडस्केप ओरिएंटल कर देना और यहाँ पे इसको फिर बैकग्राउंड रख दो और हमारा जो Termux बॉक्स में mobox खुला हुआ है इसको ओपन कर लेना है। अब हम लोग अब यहाँ पे आने के बाद हम लोग को सेटिंग्स में आना है गाइस। ओके, अब मैं तुम लोग को सेटिंग बता देता हूँ, माली डिवाइस के लिए भी बताऊँगा, स्नैपड्रैगन के लिए भी बताऊँगा। ओके, तो ध्यान देना यहाँ पे अब, और प्लीज़ लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर देना। सेटिंग में आ जाना और टच स्क्रीन से सेटिंग काम करेगा। ओके गाइस, तो कोई टेंशन नहीं है, यहाँ पे ईजी रहेगा तुम लोग को। अब यहाँ पे डायनेमिक सेटिंग में गाइस देख लो, नंबर अगर तुम डायनेमिक सेटिंग में आके नंबर वन दबा के एंटर मारते हो तो तुम लोग को मैक्स कंपैटिबिलिटी मोड मिलेगा। मतलब अधिकतर जो भी तुम्हारा का ऐसा लग रहा है कि गेम भाई ये चल नहीं रहा है, ऐसे कैसे नहीं चल रहा, तो नंबर वन दबा के हिट एंटर करके गेम चला चला के देख लेना। ओके, और उसके बाद जो नंबर सेकंड है तुम लोग को यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कंपैटिबिलिटी जो कि एमुलेटर दे रहा है, जिससे कि हम लोग का फार कराए और क्राइसिस टू, फॉल आउट, ये सब, स्काई रिम, ये सब गेम चलेगा। तो ये उसके लिए है नंबर टू। और नंबर थ्री मतलब डिफ़ॉल्ट सेटिंग के साथ सब चीज़ तुम लोग को अनेबल मिल जाएगा। ओके, नंबर थ्री में वो चीज़ है। ओके गाइस, तो नंबर थ्री में और नंबर वन में अगर कोई तुम लोग का ऐसा गेम है जो स्टक हो रहा है तो वो करके देख लेना। मेरा एक गेम जो था अभी डायरेक्ट एक्स इलेवन में वो रन नहीं कर रहा, तो मैंने नंबर थ्री किया तो मेरा जो गेम है वो रन करने लग गया उसके बाद। तो ठीक है, तो मैक्स कंपेटिबिलिटी मोड एक बार चेक कर लेना, डिफ़ॉल्ट भी चेक कर लेना। ओके, अभी उसके बाद हम लोग गाइज यहाँ पे नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद तुम लोग को और भी कई सारे सेटिंग्स मिल जाएंगे यहाँ पे। तो सिस्टम सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे इंटरनल रिजोल्यूशन तुम चाहे तो चेंज कर सकते हो और चेंज कर सकते हो हमारा कितना कोर जो डिवाइस है उसका यूज़ होगा, कितना सीपीयू तुम लोग यूज़ करना चाहते हो, जो भी गेम है उससे जो परफॉर्मेंस है डायरेक्ट इंप्रूवमेंट होता है। और यहाँ से हम लोग, एक बंदा बोल रहा था भाई एफ पी एस काउंटर कैसे अनेबल डिजेबल करते हैं, तो एज यू कैन सी यहाँ से तुम डिजेबल अनेबल कर सकते हो। और नंबर तीन दबाओगे तो मैक्स एफ पी एस काउंटर दिखाएगा, मतलब कि ज़्यादा डिटेल्ड के साथ दिखाएगा। ओके, और नंबर वन से डिजेबल होगा, नंबर टू से नॉर्मल एफ पी एस काउंटर रहेगा। तो फॉर मी मैंने अभी डिजेबल किया हुआ है एफ पी एस काउंटर। और इसको बैक करने के बाद अब हम लोग देखो गाइज, तुम लोग का अगर डायमेंसिटी डिवाइस है, माली जी पी यू है, तो उसके लिए अब यहाँ पे ध्यान देना। ये आ गए हम लोग वर्जियल सेटिंग्स में। ये तुम लोग का माली डिवाइस इस सब के लिए होता है। अगर तुम्हारा स्नैपड्रैगन है तो उसको छेड़ना भी मत, वरना ख़राब हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आने के बाद अगर तुम लोग का डायमेंसिटी प्रोसेसर है, और अगर तुम लोग को नहीं पता इसके बारे में तो तुम इग्नोर मार दो इसको, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद तुम लोग नंबर फोर भी ट्राई कर सकते हो। नंबर फोर अभी अभी लेटेस्ट आया, नंबर टू डिफ़ॉल्ट में सेलेक्ट चल रहा है। ओके, तो ऐसा कुछ सेटिंग्स है इसका। आई होप जो वीडियो तुम लोग को पसंद आया हो। उसके बाद क्या करना है, बैक कर देना, स्केप दबा देना और उसके बाद नंबर वन दबा के तुम लोग को स्टार्ट कर देना है जो वाइन है। और थोड़ा सा लोडिंग लेने के बाद हमारा खुलेगा। ओके, वहाँ पे जो इंस्टॉलेशन हो ना पैकेज, वो सब उसको होने देना। फिर यहाँ पे हम लोग गेम अपना विंडोज़ पीसी का जो भी है वो चला सकते हैं। ओके, तो एक आध गेम हमने ट्राई किया है यहाँ पे, सबसे हाई एंड गेम तो अभी तक डायरेक्ट एक्स इलेवन वाला है, मैंने यहाँ पे ट्राई किया। और अगर गाइस तुम लोग को कंपैरिजन वीडियो चाहिए इसका, तो कंपैरिजन वीडियो मेरे को कमेंट कर देना, हम लोग करेंगे Winlator वर्सेस Termux बॉक्स में। ओके, अगर तुम लोग को लगता है कि Winlator बेस्ट है तो हम कंपैरिजन करके देखेंगे कि Termux बॉक्स बेस्ट है या Winlator बेस्ट। ओके, तो आई होप जो वीडियो तुम लोग को पसंद आया, लाइक करके चैनल को कर देना सब्सक्राइब। जब तक देखते हैं हम लोग गेम प्ले की हम लोग का Termux बॉक्स में ये गेम कैसे चल रहा है। ओके, हैव अ नाइस डे, मिलते हैं नेक्स्ट गेम।